Hi everyone, welcome back to my channel. I hope you all are guys doing well. So guys, आज के इस वीडियो में मैं लेके आई हूँ ये Wedding guest makeup. ये जो मेरे क्लाइंट है उनके देवर की शादी है, तो ये जो है ये दूल्हे के भाभी है और इनके जो लहंगा है, जो ड्रेस है, उसके अकॉर्डिंग मैंने आज को आज इनको ये मेकअप लुक दिया है। एंड ये कैसा लग रहा है कमेंट करके बताना। एंड ये लुक कैसे किया है मैंने वीडियो देखने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। एंड चैनल पे न्यू हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करना। And guys first of all मैंने सीटीएम कर दिया, अच्छा अच्छे से सीटीएम करना है, क्लींजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग। उसके बाद हम आईब्रो फिल कर रही हूँ। पैक का फोर कलर आईब्रो डिफाइनर ले रही हूँ। इससे एक लाइट डार्क ब्राउन दोनों कलर को मिक्स करके एक सॉफ्ट आर्च टाइप में मैं आईब्रोज़ को फिल कर रही हूँ। आईब्रोज़ को बहुत ही ज़्यादा डार्क नहीं करना है, जो फ्रंट की साइड है वो तो लाइट ही रखना है। एज वेल ऑलवेज जो मैं कहती आई हूँ आपको कि आईब्रोज़ को जो है आगे से लाइट ही रखना है। उसके बाद मैंने फॉरएवर फिफ्टी टू का कंसीलर लिया है। कंसीलर और थोड़ा सा फाउंडेशन मिक्स कर लिया क्योंकि इस शेड का कंसीलर मेरे पास था नहीं, तो शेड बनाने के लिए मैंने जो है थोड़ा सा फाउंडेशन मिक्स कर लिया था, थोड़ा डार्क शेड का। तो उसको भी अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। उसको जो हम आई बेस बनाएंगे वो भी पैची नहीं होना चाहिए, अच्छे से लॉक भी होना चाहिए, ब्लेंडेड होना चाहिए। उस अकॉर्डिंग ही आपका आई शेडो भी ब्लेंड होगा और उस अकॉर्डिंग ही आपका आई शेडो विजिबल होगा। अगर आपका बेस पैची है तो आई शेडो भी आपका पैची ही लगेगा। सो अच्छे से एक ट्रांसलूसेंट पाउडर से इसको अच्छे से लॉक कर देना है। उसके बाद जो आई शेडो के लिए ये जैकलिन हिल की वॉल्यूम टू पैलेट लेते हो, इसमें से ये सबसे लाइट कलर का जो आई शेडो है ये थोड़ा सा पीच ब्राउन टाइप का शेड है, इसको अच्छे से लेके ऑल ओवर लिड पे जो है वो ब्लेंड कर लूँगी। पूरे लिड पे ब्लेंड कर लेना है, बिना टेंशन लिए पूरे लिड पे ही आपको ब्लेंड करना है। ये नहीं कि आउटर सिर्फ आउटर कॉर्नर पे लगाना है या लिड पे लगाना है। जैसे बेसिक आई शेडो करते हैं हम, खुद भी करते हैं घर पे, तो उस तरीके से ही आपको ये आई शेडो अप्लाई करना है पूरे लिड पे। बहुत ही ज़्यादा बेसिक आई शेडो होता है गाइस ये बेसिक, जब हम बेसिक मेकअप सीखते हैं तो उसमें ये चीज़ हम करते हैं। मतलब ये क्या है, बस इसमें क्या है आपको ब्लेंडिंग करनी है, लाइट टू डार्क जाना है, आपको सीधा डार्क कलर नहीं उठाना है। तो एक एक टोन वाइज मैं इसमें कलर ले रही हूँ। पहले लाइट लिया था, अब थोड़ा सा उसी का क्वांटिटी बढ़ा दिया। क्वांटिटी बढ़ाना मतलब थोड़ा सा डार्क फॉर्म में आना आई शेडो का, ठीक है। इसको अच्छे से ब्लेंड करने का। उसके बाद ये डार्क कलर जा रही हूँ मैं, ये हीना ब्राउन टाइप का कलर है, इसको लेके मैं लिड पे ब्लेंड करूँगी। जो हमारा ट्रांजिशन कलर था उस पर हम नहीं जाएंगे, हमारा वर्क हो चुका है, जो क्रीज लाइन से ऊपर का जो काम है हमारा वो हो चुका है, अब हम ऊपर दोबारा नहीं जाएंगे, हमें ब्रश नहीं लेके जाना ऊपर। सो जो लिड लिड है उस पर ही मैं डार्क करती करती जा रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा डार्क नहीं करना, क्वांटिटी बढ़ा के आपको ब्राउन शेड से ही लाइट ब्राउन और डार्क ब्राउन से ही आपको मर्ज करना है, बहुत ही ज़्यादा डार्क नहीं करना। आजकल मेकअप जो है वो सटल मेकअप ही ट्रेंडिंग में है और मेरी क्लाइंट की जो रिक्वायरमेंट थी वो उनकी Lite makeup ही था, जैसे कि नो मेकअप मेकअप लुक था। बट फिर भी वेडिंग घर की शादी है तो थोड़ा सा मैंने एक Wedding guest टाइप का मेकअप जो लुक है वो मैंने दे दिया था। उसके बाद क्या करना है ना गाइस, आपको क्या करना है, ब्लैक आई शेडो लेना है एज अ Smudge eyeliner. आपको लाइनर नहीं लगाना है इस लुक में। एक पॉइंट तो देखो इस आई मेकअप का, आपको अगर लाइनर लगाना नहीं आता तो आपको लाइनर लगाने की भी टेंशन नहीं रहेगी। बस आपको क्या करना है, ब्लैक ब्लैक आई शेडो लेके मर्ज कर देना है, यही हमारा लाइनर है, Smudge eyeliner. उसके बाद एक जो पिगमेंट ले रही हूँ, मेटालिक शेड ले रही हूँ जो थोड़ा सा पिंक रिफ्लेक्ट दे रहा है इसके साथ। ये मोनोक्रोमैटिक शेड है जो वाइट कलर का दिखता है और पिंक कलर की जो रिफ्लेक्शन आती है आफ्टर एप्लीकेशन। टू वेजर लेना है, थोड़ा सा उसको डैप डैप करके ही आपको स्प्रेड कर देना है सेंटर ऑफ लिड पे, बहुत ही ज़्यादा ऊपर तक भी नहीं, साइड में सेंटर ऑफ। फिर एक मैं पिगमेंट ले रही हूँ, थोड़ा सा पिंक टाइप का शेड है। आजकल ग्लिटर से भी ज़्यादा ट्रेंडिंग में जो है वो पिगमेंट है, बारीक से होते हैं पाउडर फॉर्म में, वो पिगमेंट ज़्यादा ट्रेंडिंग में। ग्लिटर थोड़ा ओवर लग जाता है, थोड़े चंकी पार्ट्स होते हैं तो वो थोड़ा आजकल ट्रेंडिंग में ही नहीं है और ऐसे Soft makeup में वो जाता भी नहीं है। एंड ब्लैक आई शेडो को दोबारा लेके आपको इसको मर्ज कर देना है। देखो जैसे कि हल्का हल्का हमारे पार्टिकल नीचे गिरे होते तो उसको क्लीन करने के लिए दोबारा एक आपको टचअप देना पड़ेगा इस मतलब। अब ये तो रहा गाइस, अभी हम आई मेकअप को यहीं पे छोड़ देते हैं। अब हम बेस मेकअप करते हैं। बेस के लिए मैंने मॉइस्चराइजर अप्लाई किया एंड ये गुड वाइब्स का रोज सीरम यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छा सीरम है। एक तो विंटर है गाइस, ऑलरेडी क्लाइंट की स्किन जो है, सबकी स्किन इस टाइम जो है वो ड्राई हो रखी होती है, तो अच्छे से आपको मॉइस्चराइजर और सीरम यूज़ करना है। मैं ये फेसेस कनाडा का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छा प्राइमर है। लाइक ये मैका स्ट्रॉब क्रीम टाइप का है ये, इसमें थोड़ा सा शाइनी पार्टिकल्स है, थोड़ा सा थोड़ा सा सिमरी पार्टिकल्स है और जो इसकी रिफ्लेक्शन है ग्लो करता है फेस में, थोड़ा थोड़ा पिंक पिंक। एंड फाउंडेशन के लिए हुडा ब्यूटी का फाउंडेशन ले रही हूँ, थर्टी वन जीरो जीन अमृति शेड ले रही हूँ। इसमें से पैक का थोड़ा डार्क कलर मिक्स कर रही हूँ क्योंकि क्लाइंट की स्किन से वो मैच नहीं है, थोड़ा फेयर टोन में, तो ये मैं थोड़ा सा डार्क कलर का फाउंडेशन लेके मिक्स कर लूँगी। ये मेरा बिल्कुल ही डार्क है, थोड़ा सा लेना है, पहले ब्लेंड कर लेना है, उसको चेक कर लेना है आपको क्लाइंट की स्किन पे मैच हो रहा है या नहीं होना, उसके अकॉर्डिंग आपको मिक्स करके आप एक शेड क्रिएट कर सकते हो। मैंने ये शेड बनाया एग्जैक्ट स्किन टोन का, ना कि बहुत ही फेयर है ना कि डार्क है, एग्जैक्ट स्किन में विजिबल ना हो। एंड ऑरेंज करेक्टर ले रही हूँ, इसको फिंगर से ही मैं ब्लेंड कर रही हूँ क्योंकि ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा अप्लाई नहीं करूँगी मैं ऑरेंज करेक्टर। एंड ये अगर कम लगाऊंगी ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करूँगी तो वो सारा एब्जॉर्ब कर लेगा।
फाउंडेशन को ऑल ओवर फेस अप्लाई कर लूँगी। हुडा ब्यूटी का फाउंडेशन का बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही स्टे लॉन्ग है, कवरेज भी फुल कवरेज है और थोड़ा मैट फिनिश है। जिसको स्वेटिंग की प्रॉब्लम होती है, ऑयली स्किन है, उसके लिए हुडा ब्यूटी का फाउंडेशन जो है सबसे बेस्ट है। और समर के लिए तो बहुत ही ज़्यादा, अगर विंटर में यूज़ कर रहे हो तो गाइस हुडा ब्यूटी का फाउंडेशन आप अच्छे से सी टी एम करें, क्योंकि ये थोड़ा सा मैट मैट टाइप का तो टोनर वगैरह आप सीरम वगैरह अच्छे से अप्लाई करें, फिर आप ये फाउंडेशन अप्लाई कर सकते हो। फाउंडेशन के बाद मैंने कंसीलर लिया, फॉर एवर फिफ्टी टू का double zero one shade concealer लिया है। इसको जो भी एज यूजुअल जो हाईलाइटिंग पॉइंट्स होते हैं उसको मैं हाईलाइट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ, अंडर आई, अराउंड लिप्स और under jaw line for centre of forehead पे मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। एंड कोई से भी नॉर्मल से एक लिपस्टिक ले रही हूँ मैं। अगर आपके पास लिक्विड ब्लश नहीं है तो आप ऐसे लिपस्टिक लेके एक सिंग पहले एक चीक पे अप्लाई करना है, ब्लेंड करना है। डबल चीक पे सेम टाइम यूज़ मत करना, एक साइड ब्लेंड करते करते दूसरे टाइम दूसरी जगह जो है वो ड्राई हो जाता है। तो आपको पहले एक चिक्स पे ब्लेंड करके फिर आपको नोज़ पे थोड़ा सा चिन पे भी दे देना, थोड़ा थोड़ा पिंक पिंक ही टाइप का लुक भी आजकल ट्रेंडिंग में है, थोड़ा ज़्यादा ही पिंकी पिंकी टाइप का आजकल ट्रेंडिंग में है। तो हम हम भी क्या कम, हम भी अपने क्लाइंट को जो है वो पिंकी पिंकी बनाएंगे। अभी इसके ऊपर पाउडर ब्लश का भी कोटिंग करेंगे। अंडर आई पे अच्छे से ब्लेंड करके मैं आ, आ, ये मैं यूज़ कर रही हूँ फॉर एवर फिफ्टी टू का बनाना पाउडर और मेकअप स्टूडियो का ट्रांसलूसेंट पाउडर, दोनों को मिक्स करके यूज़ कर रही हूँ। एंड पूरे फेस पे ही मैं पाउडर यूज़ करूँगी बेकिंग के लिए गाइस, ठीक है। पहले आपको कॉम्पैक्ट नहीं लगाना, आप इस टेक्निक से एक बार बेस बना के देखना, रियली आपका बेस जो है बहुत ही अच्छा। पाउडर के बाद फिर हम कॉम्पैक्ट का टचअप दे देंगे, क्योंकि पाउडर हर जगह क्या पता कहीं अप्लाई हो हुआ हो ना हुआ हो, तो उसकी श्योरिटी के लिए एक टचअप हमें कॉम्पैक्ट का भी देना है। पहले हमें सारे फेस पे ट्रांसलूसेंट पाउडर अप्लाई किया है, आप देखना फिनिशिंग कैसी आती है। अभी पाउडर हमारे फेस पे वो एक्स्ट्रा है, बेक होने के लिए छोड़ रखा है। ये सारा जितना स्किन ने ले लेना है उतना सारा एब्जॉर्ब कर लेगा, बाकी का हम बाद में डस्ट आउट कर देंगे। मेकअप ब्राउन्जर यूज़ कर रही हूँ फॉर कंटूरिंग। कंटूरिंग मैं बहुत ज़्यादा गॉडी सा नहीं करती हूँ एज यूजुअल, आपने कभी भी देखा होगा बहुत ही ज़्यादा गॉडी लिक्विड कंटूरिंग तो मैं बिल्कुल ही स्किप कर देती हूँ। एंड मैंने बोला था कि पाउडर ब्लश एक और कोटिंग करेंगे, जैसे कि बहुत ही ट्रेंडिंग में है, थोड़ा अपलिफ्टिव हम ब्लश जो है टेक्निक यूज़ कर रहे हैं। पीछे की तरफ हम ज़्यादा ब्लश लगाएंगे, आगे के चिक बोन चिक्स पे जो है वो कम लगाएंगे, हम चिक बोन की तरफ ज़्यादा लगाएंगे। फिर मैं फेसेस कनाडा का ब्राउन काजल ले रही हूँ, ब्राउन काजल अप्लाई कर रही हूँ। ब्लैक मैं बहुत रेयर यूज़ कर रही हूँ, यानी इस लुक में ब्लैक काजल अच्छा भी लगता है। एंड एक तो डिपेंड करता है आपकी क्लाइंट के रिक्वायरमेंट पर और उनकी चॉइस पे डिपेंड करता है। एंड लोअर लैश लाइन पे मैं पीच कलर का आई शेडो ले रही हूँ। एज यूजुअल मैं अपने ऊपर भी जो मेकअप करती हूँ ब्राउन काजल और पीच कलर का eye shadow, wow just awesome. Mascara लगाने के बाद तो फिर तो उसमें जान ही आ जाती है मेकअप लुक में, आप देखना अभी नॉर्मल सा ही लग रहा है लोअर लैश लाइन का मेकअप जो है, अभी मस्कारा के बाद देखना है एक जान आ जाएगी।
आपको इस टेक्निक से मस्कारा अप्लाई करना है। आइज़ क्या करना है, क्लाइंट को बोलना है कि आइज़ को डाउन रखो, पलके झुका के, फिर आपको ऊपर से आ, ऐसे पकड़ के आपको पुल करके आपको मस्कारा अप्लाई करना है। लोअर लैश लाइन पे गाइस मस्कारा जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी कोटिंग देनी है, दो से तीन बार कोटिंग देनी है। जिसकी कम लैशेज है उसको भी ऐसा बना देना है कि उसने लैशेज एक्सटेंशन कर रखा है। ऐसी लुक आ जाती है, लिटरली आ जाती है ऐसी लुक अगर हम दो और तीन कोटिंग मस्कारा करते हैं तो, ठीक है। उसके बाद मैं आई मैजिक की L zero three lashes use कर रही हूँ। एज यूजुअल मैं हमेशा यूज़ करती हूँ, ये क्लाइंट पे भी यूज़ करती हूँ, मैं पर्सनली भी यूज़ करती हूँ ये वाली लैशेज़ जो है। अब गाइस देखो मेकअप में जो है चार चांद लग गए लैशेज लगाने के बाद, मस्कारा लगाने के बाद। एंड लैशेज लगाने के बाद गाइस आपको फिर से ब्लैक आई शेडो लेके उसकी जो लैश बैंड दिख रही है, ग्लू दिख रहा है, उसको हाइड कर देना है। ये स्टेप आपको बिल्कुल भी नहीं स्किप करना, ये सारी मेहनत में पानी फेर सकता है, ये वाला स्टेप आपने स्किप किया तो, ठीक है। मैंने जो भी पाउडर था उसको डस्ट आउट कर दिया। उसके बाद मैं फेशियस कनाडा का ये setting powder use, sorry setting spray use कर रही हूँ। सेटिंग स्प्रे भर भर के यूज़ करना है। उसको ड्राई होने के बाद मैं रेवोल्यूशन का हाईलाइटर यूज़ कर रहा है, बहुत ही अच्छा हाईलाइटर है। चिक बोन्स पे हाईलाइट करूँगी अच्छे से। सेंटर ऑफ नोज पे आ, मैं जो है टिप पे जो है फिंगर से ही अप्लाई करूँगी। ब्रश से जो है बहुत ज़्यादा फैला फैला लगता है, तो टिप से, फिंगर टिप से ज़्यादा मुझे बेटर लगता है। एंड हाईलाइटर के बाद गाइस एक बार ब्लश की कोटिंग आपको ज़रूर करनी, क्योंकि हाईलाइट के जो चंकी पार्ट्स है वो ब्लेंड नहीं हो पाते, इतना विजिबल होते, तो ब्लश से क्या होता है वो मर्ज हो जाता है एक दूसरे के साथ, तो बहुत ही अच्छी लुक आती है। एंड लिपस्टिक अप्लाई कर लिया है। लिपस्टिक मैंने दिलांसी और मेबलिन की लिपस्टिक दोनों दो कलर मिक्स करके ये शेड बनाया था मैंने। And guys here is the final look, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और गाइस एंड गाइस आप चैनल पे न्यू हो तो ऐसे ही नए ट्यूटोरियल के लिए चैनल को भी प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर देना यार। इतनी मेहनत करके मैं वीडियो बनाती हूँ, एज अ जॉब करती हूँ, जॉब के साथ साथ वीडियो बनाना, वीडियो एडिट करना, ये बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता है। इतना टाइम निकाल के मैं वीडियो बनाती हूँ गाइस आप सबके लिए। सो वीडियो को लाइक करना और शेयर भी करना जो मेकअप में इंटरेस्टेड है, मेकअप सीखना चाहते हैं तो। एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड गाइज एंड गाइज हमारे दूल्हे की भाभी कैसी लग रही है ये भी कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड गाइज अगर ये वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल रही हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye.